नमस्ते फ्रेंड, मैं shaifali shaifali ki duniya में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज तारीख है 30 अप्रैल, दिन है फ्राइडे और आज का ब्लॉग स्टार्ट कर दिया है मैंने। ये एक छोटा सा ब्लॉग है। देखिए ये यहाँ पर मैं आपको स्प्राउट दिखा रही हूँ। इसमें सोयाबीन के दाने हैं, मूंग है और मोठ है और तीनों चीज़ों में स्प्राउट बनकर तैयार है और बहुत ही इजी तरीके से बन जाते हैं, कोई झंझट नहीं है और बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोटीन होता है इस तरह से खाने में। तो आप भी एक बार अपने बच्चों को और ख़ुद भी इस तरह से इस समय खाइए, क्योंकि इस समय जितना भी हेल्दी खाना आप खाएंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है। तो बच्चों को थोड़ा सा टेस्ट करने के लिए, मतलब अच्छा उनको लगे, टेस्टी लगे, इस वजह से मैं इसमें देखिए कुछ मसाले और कुछ वेजिटेबल भी ऐड कर दूंगी। यहाँ पर खीरा वगैरह मेरा आज ख़त्म हो गया है, कल था मैंने डाला था और विराज को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है और आज भी वो मांग कर खाने के लिए बोल रहा है कि हाँ मम्मा मुझे कल वाला वो दे दीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा प्याज और एक टमाटर डाल दिया है, बारीक बारीक कट किया है और इसको थोड़ा सा चटपटा करने के लिए यहाँ पर मैं पानी पूरी ये मसाला आता है पैकेट, आप चाहें तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा टेस्ट है इसका। और पानी पूरी का मसाला मैंने यूँ मंगवाया था क्योंकि मेरे यहाँ लॉकडाउन लगा हुआ है और गोलगप्पे मुझे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पसंद हैं, तो मैं इस समय खा नहीं पा रही थी, इसलिए मैंने फिर ये मसाला मंगा के रख लिया। और मिक्सर मेरा ख़राब है, इसलिए घर में भी मैं पानी पूरी का मस मतलब पानी नहीं बना सकती हूँ गोलगप्पे का, इस वजह से ये मंगा लिया है मैंने। और काफ़ी अच्छा टेस्ट है इसका। और ये देखिए मिल गया है इसमें। और ये इस तरह से चाट मसाले की तरह यूज़ कर भी सकते हैं। और ये मैंने दो तरह के पैकेट मंगाए हैं, एक में थोड़ा खट्टा पानी है और एक में थोड़ा खटमिठा सा पानी है, थोड़ा सा मीठापन भी है। तो दो तरह के पैकेट मैंने मंगा लिए हैं। और एक दिन मैंने गोलगप्पे घर पर बनाए भी थे, वीडियो आपके साथ शेयर नहीं किया था क्योंकि वीडियो बनाया नहीं था। और ये देखिए बनकर स्प्राउट हमारे तैयार हैं। और अब मैं अपनी गैस साफ़ कर रही हूँ। ये वीडियो उस टाइम का है जब मैं मॉर्निंग में गैस वगैरह सब साफ़ करती हूँ, ये उस टाइम का वीडियो है। कैसे आप अपने गैस चूल्हे को रोज़ाना अगर आप साफ़ करते रहेंगे इस तरीके से तो गंदा नहीं होगा। और गैस चूल्हा हमें दिन में एक बार तो इस तरह से साफ़ करना ही चाहिए क्योंकि हाइजीनिक रहता है। इस तरह से साफ़ कर लेने से हर बैक्टीरिया के कीटाणु कुछ भी नहीं रहते हैं इससे। दिन में एक बार तो आपको इस तरह से साफ़ ज़रूर करना चाहिए। और ये जो चूल्हा है मेरा काफ़ी पुराना है, लेकिन फिर भी अभी बहुत ही अच्छा काम करता है ये। और इस तरह से टाइल वगैरह भी हमारे जब हम छौंक वौंक लगाते हैं सब्जी में तो काफ़ी छींटे वगैरह हो जाते हैं और टाइल बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती हैं। तो इस तरह से मैं दिन में एक बार ये साफ़ कर लेती हूँ। और लगे हाँ, जब भी मुझे खाना वाना बनाती हूँ तो मैं एक कपड़ा रखती हूँ, उसे मैं साफ़ करती रहती हूँ, लेकिन फिर भी एक बार अच्छे से साफ़ किए बिना मन नहीं मानता। तो ये देखिए अच्छे से मैं इसे साफ़ कर दूँगी पानी से। और एक छोटा वाइपर आप अपने किचन में ज़रूर रखिए, बहुत ही काम आता है। फटाफट से जो पानी होता है ना यहाँ पर, फिर इधर उधर वो निकलता रहता है, तो सारा पानी मैं जल्दी जल्दी से इसे सूत देती हूँ इसी वाइपर से फटाफट से, जिससे सारा पानी हमारे बगल में यहाँ पर सिंक लगा हुआ है उसमें सारा पानी ये चला जाता है। इस तरीके से देखिए।
और जब भी आप गैस को साफ़ कर लें तो उसके बाद एक कपड़े से इसे पोंछ ज़रूर लें, इसके बर्नर वगैरह भी पोंछ लें, क्योंकि इसमें पानी चला जाता है तो फिर जब आप गैस ऑन करते हैं तो वो सही से ऑन नहीं होती है। तो अच्छे से बर्नर वगैरह को पोंछ लीजिए कपड़े से और टाइल भी अच्छे से पोंछ लीजिए, क्योंकि पानी जब सूख जाता है तो वो दाग धब्बे पानी के भी बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं टाइल पे। तो अच्छे से कपड़े से, सूखे कपड़े से पोंछ लेने से इसमें चमक भी बहुत ही अच्छी आ जाती है। देखिए ये बर्नर वगैरह मैंने हर चीज़ इसकी साफ़ करके धो के साफ़ कर दी है और देखिए कितने अच्छे से ये चमक गया हमारा चूल्हा। तो दिन में एक बार इस तरह से कभी भी मॉर्निंग में कर लीजिए या फिर जैसे मॉर्निंग में आपने हल्की फुल्की डस्टिंग सफाई कर दी तो रात में सोते टाइम आप कर सकते हैं। किसी भी टाइम एक टाइम पे अच्छे से डीप क्लीनिंग ज़रूरी है। और ये मेरे किचन के कुछ एक कपड़े हैं, इनको मैंने पानी से इस तरह से वॉश कर लिया है, लेकिन कभी-कभी आठ से दस दिनों के बीच में मैं इनमें गर्म पानी से भी इसे ज़रूर वॉश करती हूँ। सादे पानी से मैंने इसे वॉश कर रखा है। अब मैं यहाँ पर गर्म पानी लूँगी और इसको एक से दो घंटे के लिए भिगो कर रखूँगी इन कपड़ों को। गीज़र मेरा लगा हुआ है अभी भी, क्योंकि गर्म पानी किसी न किसी तरह से यूज़ होता रहता है इस टाइम पे भी, क्योंकि कोरोना चल रहा है तो हर चीज़ सब्ज़ी वगैरह हम गर्म पानी में ही वॉश कर लेते हैं। अगर गीज़र ना हो तो पहले जैसे नहीं था मेरे पास मेरे पास भी नहीं था तो मैं भगोने में ही पानी गर्म करके और ये किचन के कपड़े धुल लेती हूँ इसी में। और यहाँ पर मैं एक डिश वॉशर जो हमारा है, कोई भी हो आपका, उसमें या सर्फ हो वो भी डाल के इसमें कर दें। डिश वॉशर में क्या है, नींबू वगैरह ऐड होता है तो उससे सफाई काफ़ी अच्छी हो जाती है। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा विनेगर भी डाल दिया है और इसको इस तरह से भिगो कर रख दूँगी। दो तीन घंटे के बाद मैं इसे अच्छे से साफ़ कर लूँगी, जो भी कीटाणु वगैरह होंगे कुछ नहीं रहेंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो।